मध्य प्रदेश कर्मचारी बड़ा अपडेट, मुख्यमंत्री ने कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधियों से की वन-टू-वन चर्चा। मुख्यमंत्री ने कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधियों से वन-टू-वन चर्चा की। भोपाल, 15 अगस्त मंगलवार को सीएम हाउस में आयोजित बैठक में लगभग आधा दर्जन संगठनों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। इस दौरान सीएम शिवराज सिंह चौहान ने प्रत्येक संगठन प्रतिनिधि से वन-टू-वन चर्चा की। उल्लेखित बैठक कैबिनेट मंत्री दर्जा प्राप्त कर्मचारी कल्याण अध्यक्ष रमेश चंद्र शर्मा की पहल पर आयोजित गई थी। समग्र शिक्षक संघ की ओर से प्रदेश अध्यक्ष सुरेश चंद्र दुबे और प्रदेश महामंत्री संजय तिवारी ने मुख्यमंत्री के समक्ष मुद्दा उठाया कि चतुर्थ समयमान योजना में शिक्षक संवर्ग शामिल नहीं है, इसलिए राज्य के शिक्षक संवर्ग चतुर्थ क्रमोन्नत वेतनमान देने के आदेश जारी किए जाएं, जिसे 1 जुलाई 2020 से लागू किया जाए। समग्र शिक्षक संघ ने उच्च पद प्रभार पदनाम के मामले में सीएम की घोषणा का पालन न किए जाने का भी मुद्दा उठाया। उच्च पद प्रभार के मामले में पुराने कैडर के स्वीकृत पदों के अनुसार पदोन्नत का लाभ देने की बात उठाई। संगठन ने ग्रेड पे विसंगति, राज्य के सेवानिवृत्त शिक्षकों को अन्य विभागों के कर्मचारियों के समान 300 दिवस का अवकाश नकदीकरण लाभ देने, छत्तीसगढ़ की तर्ज पर सातवें वेतनमान के अनुरूप गृह भाड़ा लागू करने, 30 जून को सेवानिवृत्त होने वाले शिक्षकों को एक वेतन वृद्धि का लाभ देने, स्वास्थ्य बीमा योजना लागू जैसे अनेक बिंदुओं को रखा। ग्रेड पे विसंगति पर न और बाकी मुद्दों पर हाँ वन-टू-वन चर्चा के दौरान जवाब में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि चतुर्थ समयमान योजना में जब राज्य के अन्य संवर्गों को लाभ मिला है तो इसका समानांतर लाभ क्रमोन्नति के रूप में शिक्षक संवर्ग को भी मिले, इसका भी इंतजाम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कर्मचारी हित में जो भी आपके प्राथमिकता के मुद्दे हैं और नीतिगत रूप से उनमें कोई समस्या नहीं है, तो उन बिंदुओं पर सरकार जल्द से जल्द निर्णय लेगी। हालांकि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ग्रेड पे विसंगति के मुद्दे पर फिलहाल कोई निर्णय लेने में असमर्थता व्यक्त की, लेकिन इस मुद्दे पर कमेटी बनाने की बात जरूर कही। प्रमुख मुद्दों पर संगठन एकमत। बैठक के पहले समग्र शिक्षक संघ, राज्य कर्मचारी संघ, मध्य प्रदेश शिक्षक संघ के प्रतिनिधियों ने आपस में चर्चा कर प्राथमिकता के बिंदुओं पर आम राय बनाई और मुख्यमंत्री के समक्ष एकमत होकर बात रखने का तय किया। मध्य प्रदेश राज्य कर्मचारी संघ के प्रदेश अध्यक्ष विश्वजीत सिसोदिया, प्रदेश महामंत्री हेमंत श्रीवास्तव और मध्य प्रदेश शिक्षक संघ के संगठन मंत्री सिंह राठौर ने भी शिक्षा जगत के विभिन्न मुद्दों को उठाया और शिक्षा क्षेत्र में उपज रहे असंतोष के संबंध में भी चर्चा की। नवीन संवर्ग की क्रमोन्नति, वरिष्ठता बहाली, ओपीएस के मुद्दे पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह ने कहा कि नवीन संवर्ग को कर्मी कल्चर खत्म कर सम्मान देने का काम सरकार ने ही किया, लेकिन दुख होता है जब नकारात्मक वातावरण निर्मित किया जाता है, लेकिन इसके बावजूद जो नीतिगत रूप से मांगे संभव है उसे पूरा करने का काम सरकार करेगी, लेकिन ओल्ड पेंशन लागू करना उनके हाथ में नहीं है।